नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों आज हम लोग CTET 9 दिसंबर 2018 का प्रश्न पत्र सॉल्व करेंगे, जिसमें हम लोग गणित के प्रश्नों की बात करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए, जो CTET 9 दिसंबर 2018 को हुआ था, उसके मैथमेटिक्स एंड साइंस पार्ट के जो क्वेश्चंस हैं उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए, इंस्ट्रक्शन क्या लिखा है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देने के लिए सबसे सही विकल्प या उपयुक्त विकल्प चुनिए। अब पहला क्वेश्चन क्या है, अगर पहले क्वेश्चन की बात करें तो क्या है, देखिए, in a meeting four by twenty five of the members were female, what percent of the members was this. एक बैठक में सदस्यों में से चार बटे पाँच महिलाएँ थीं, यह सदस्यों का कितना प्रतिशत थी। ऑप्शन आपके सामने लिख रखे हैं, चालीस प्रतिशत, चौबीस प्रतिशत, सोलह प्रतिशत और चार प्रतिशत। तो देखिए दोस्तों, जब भी हमें किसी भी भिन्न को, चार बटे पच्चीस क्या है, एक भिन्न है, एक फ्रैक्शन है। जब हमें किसी भी भिन्न को, किसी भी फ्रैक्शन को प्रतिशत में बदलना होता है तो सिंपली हम क्या करते हैं, उस फ्रैक्शन को हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देते हैं। उस फ्रैक्शन को हंड्रेड से क्या कर देते हैं, मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो वो हमारा जो नंबर है वो किस में कन्वर्ट हो जाता है, वो हमारा कन्वर्ट हो जाता है प्रतिशत में। तो देखिए, जैसा कि क्वेश्चन क्या कह रहा था कि चार बटे पच्चीस महिलाएँ थीं एक बैठक में, तो यह सदस्यों का कितने प्रतिशत थी। तो चार बटे पच्चीस को हमने मल्टीप्लाई कर दिया किससे, हंड्रेड प्रतिशत से, हंड्रेड से। अब इसको आप मिनिमाइज़ करिए, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव टू जा टेन, ज़ीरो, फाइव वन जा फोर, फाइव फोर जा ट्वेंटी, यानी क्या बचा, फोर और फोर न्यूमरेटर में बचे, यानी four into four that is sixteen percent. तो ऑप्शन में देखिए सिक्सटीन परसेंट ऑप्शन है क्या, हाँ, थर्ड ऑप्शन क्या है, सिक्सटीन परसेंट। तो इसका सही आंसर क्या होगा, सोलह प्रतिशत, यानी कि जो सोलह प्रतिशत महिलाएं थीं वो बैठक में शामिल थीं। बाकी के जो बच्चे क्या थे, वो पुरुष थे, यानी कि एटी फोर परसेंट कितने क्या थे, पुरुष थे। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है, एक दुकान ने अपनी कीमतों में दस प्रतिशत की कमी की, एक सामान की नई कीमत क्या है जो पहले रुपये पाँच सौ में बेची जाती थी।
तो जैसा कि देखिए ऑप्शन भी आपके सामने है, five hundred ten rupees, five hundred fifty, four fifty, four hundred. तो स्टार्ट करते हैं। देखिए क्या है, जैसा कि क्वेश्चन में कह रहा है कि एक दुकान ने अपनी कीमतों में कितने की कमी की, यानी कि डिक्रीज़ कर दी अपनी वैल्यू टेन परसेंट। तो अगर हम बाई फार्मूला इसको हल करना चाहें तो इसका एक फार्मूला फार्मूला होता है sale price equal to one minus जो भी डिक्रीजिंग वैल्यू है वो डिवाइड बाई हंड्रेड इंटू पहले का जो प्राइस था, यानी कि ओरिजिनल प्राइस। इसको हम लोग क्या बोलेंगे, ओरिजिनल प्राइस। यानी कि अगर हम बात करें फॉर्मूले के अकॉर्डिंग तो जब किसी भी दुकान, कोई दुकान अपनी कीमतों में कमी करता है तो उसके लिए सेल प्राइस का फार्मूला क्या हो जाएगा, one minus D upon hundred into original price. अब फार्मूले के अनुसार वैल्यू रखिए तो क्या है, फार्मूला मैंने क्या बताया था, sale price equal to one minus D, D मतलब decreasing value, divide by hundred into original value. अब देखिए वन माइनस डिक्रीजिंग वैल्यू कितनी है, टेन परसेंट और divide by hundred. Original value क्या है, ओरिजिनल वैल्यू इसकी है फाइव हंड्रेड रुपीज़ थी, तो इसको मिनिमाइज़ कर लीजिए। देखिए one zero one zero cancel हो गया, यानी अब ये कितना बचा, अब ये बचा आपका one mine one minus one by ten into five hundred. अब इसको एलसीएम ले लीजिए तो टेन वन जा ten minus one divide by ten into five hundred. अब ये कितना हो जाएगा, nine upon ten into five hundred. Now one zero one zero इससे कैंसिल हो गया, अब क्या बचा, फिफ्टी इंटू नाइन, तो fifty into nine that is nine five जा फोर्टी फाइव, चार सौ पचास रुपये। यानी कि ऑप्शन में देखिए चार सौ पचास रुपये हैं ऑप्शन में। तो अगर ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर थ्री जो है चार सौ पचास रुपये, यानी कि जो ओरिजिनल कीमत थी, जो क्वेश्चन में पूछा गया था कि जो पहले जो सामान की नई कीमत है वो क्या है, तो सामान की नई कीमत क्या है, चार सौ पचास रुपये। अब देखिए इसको हम लोग ट्रेडिशनल मेथड से भी कर सकते हैं। देखिए पहले वो वस्तु बेची गई थी पाँच सौ रुपये में, अब पाँच सौ रुपये में बेची गई थी, अब उसी की उसमें क्या है, अब जो वस्तु बेची जा रही है दस दस प्रतिशत कम करके, तो हमें क्या करना पड़ेगा, पाँच सौ का दस प्रतिशत निकालना पड़ेगा। तो पाँच सौ का दस प्रतिशत निकाल लीजिए, एक जीरो एक जीरो एक कैंसिल हो गया, यानी पचास रुपये आया। यानी कि अब नई कीमत, न्यू वैल्यू नई कीमत कितनी हो गई, पुरानी थी पाँच सौ रुपये और नई में मतलब कितना घटाया उसमें, पचास रुपये घट गए, तो नई कीमत कितनी हो गई, चार सौ पचास रुपये। तो जिस तरीके से आपको इजी लगे उस तरीके से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए ध्यान से, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है। नीचे तापमान में एक डेटा सेट सेट दिया गया है। क्या है data set? Given below is a data set of temperature in degree centigrade minus six comma minus eight comma minus two comma three two zero five four eight. तो ये कह रहा है डेटा का परिसर क्या है, what is the range of the data. तो देखिए सिंपल सा क्वेश्चन है और बहुत आसानी से हो जाता है। देखिए जो डेटा के रेंज का फार्मूला होता है, डेटा के जो रेंज का फार्मूला होता है, इसको परास भी बोलते हैं हम लोग। परास का जो फार्मूला होता है वो होता है हायर लिमिट यानी उच्च सीमा माइनस लोअर लिमिट, यानी कि उच्च सीमा माइनस निम्न सीमा, ये होता है परास का फार्मूला। अब क्वेश्चन में देखिए हायर लिमिट क्या है, अगर हायर लिमिट की बात करें तो आपका एट है, और लोअर लिमिट की बात करें तो देखिए पहले फार्मूले में यहाँ माइनस है तो माइनस लगाइए। अब लोअर लिमिट की बात करें तो लोअर लिमिट कितनी है इसकी, माइनस सिक्स, नहीं सॉरी माइनस एट है। लोअर लिमिट क्या है, माइनस एट है। अब लोअर लिमिट माइनस एट है तो यहाँ पर एट कर लीजिए। अब देखिए क्या है, एट और माइनस और माइनस क्या होता है, प्लस, यानी एट प्लस एट ये हो गया आपका सिक्सटीन डिग्री सेंटीग्रेड। अब देखिए सिक्सटीन डिग्री सेंटीग्रेड ऑप्शन में दे रखा है क्या, तो अगर हम बात करें सिक्सटीन डिग्री सेंटीग्रेड जो है ऑप्शन में दे रखा है, जो कि है ऑप्शन नंबर टू, यानी कि इसका रेंज कितना हो गया सिक्सटीन डिग्री सेंटीग्रेड, यानी कि ऑप्शन नंबर टू क्या है, करेक्ट आंसर है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर। अब क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर क्या कहता है, देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर कहता है कि एक सिक्का दस बार उछाला जाता है, परिणाम इस प्रकार अवलोकित किए जाते हैं। A coin is tossed ten times and the outcomes are observed as. दस बार कोई सिक्का उछाला, देखिए सबसे पहली बार क्या आया, हेड आया, फिर टेल, फिर हेड, फिर टेल, फिर टेल, फिर हेड, हेड, फिर टेल, फिर हेड, हेड। अब क्वेश्चन ये पूछ रहा है what is the probability of getting head. तो सिंपल सा देखिए ये प्रोबेबिलिटी से रिलेटेड क्वेश्चन है और इसका फार्मूला ये होता है प्रोबेबिलिटी, प्रोबेबिलिटी देखिए टोटल प्रोबेबिलिटी तो होती है फाइनली वन, लेकिन अगर हम फार्मूले की बात करें तो प्रोबेबिलिटी ऑफ हेड, हमें हेड की बात की जा रही है कि हेड आने की प्रायिकता क्या होगी एक सिक्के को यदि दस बार उछाला जाता है तो हेड आने की प्रायिकता हो क्या होगी। इसका सिंपल सा फार्मूला ये है, नीचे होता है आपका टोटल आउटकम्स यानी कि टोटल आउटकम्स यहाँ पर क्या होगा, टेन, और number of outcomes with head. अब देखिए ये यहाँ पर आपको क्वेश्चन ये कह रहा है कि हेड आने की प्रायिकता की बात की जा रही है। तो हेड आने की प्रायिकता कैसे निकालेंगे, हेड जितनी बार आया है उसको डिवाइड करेंगे किससे, डिवाइड करेंगे टोटल आउटकम्स से। तो टोटल आउटकम्स का मतलब एक एक सिक्का टोटल टोटली कितनी बार उछाला जा रहा है, एक सिक्का टोटली उछाला जा रहा है टेन बार। अब देखिए सारणी में देखिए कि हेड कितनी बार आया, आया है, यानी कि प्रोबेबिलिटी ऑफ कमिंग हेड्स, यानी कि हेड आने की प्रायिकता क्या है। यहाँ से काउंट करिए हेड आने की प्रायिकता क्या है। देखिए one sorry one two three four five six, head आने की प्रायिकता क्या है, सिक्स है, यानी कि देखिए दस में से छः बार हेड आया है। फिर से काउंट कर लीजिए one two three four five six, यानी कि अगर ध्यान से देखें तो number of coming heads six. अब फार्मूला क्या है, प्रोबेबिलिटी का फार्मूला, हेड आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, तो छः बार हेड आया और टोटल कितने हैं आउटकम्स टेन, यानी कि सिक्स अपॉन टेन ये हो गया। अब सिक्स अपॉन टेन को मिनिमाइज करिए तो टू थ्री जा सिक्स, टू फाइव जा टेन, यानी कि हेड आने की प्रायिकता क्या हो जाएगी, हेड आने की प्रायिकता हो जाएगी थ्री अपॉन फाइव। तो देखिए क्या ये ऑप्शन में है थ्री अपॉन फाइव, तो अगर हम थ्री अपॉन फाइव की बात करें तो ऑप्शन में है ऑप्शन नंबर वन, यानी कि इस इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा, थ्री अपॉन फाइव, यानी कि ऑप्शन नंबर वन क्या है इसका सही आंसर है। तो अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, संख्यात्मक व्यंजक three upon seven plus minus seven upon eight equal to twenty five upon fifty six दिखाता है कि the numerical expression three upon seven plus in bracket minus seven upon eight that is equal to twenty five upon six show that, यानी कि ये जो संख्या इक्वेशन लिखी रखी है ये क्या शो करता है, rational number are closed under addition, rational number are closed under subtraction, rational numbers are closed under multiplication, या चौथा ऑप्शन है rational numbers are closed under division. तो इसके लिए दोस्तों आप लोगों को क्या याद होना चाहिए, आप लोगों को याद होना चाहिए प्रॉपर्टी। देखिए जैसा कि रेशनल नंबर दे रखा है क्वेश्चन में three upon seven plus bracket में माइनस सेवन, सॉरी ब्रैकेट पूरा नहीं है, केवल माइनस सेवन के साथ ब्रैकेट है, minus seven upon eight that is equal to आपका है twenty five upon fifty six. अब ये कौन सी प्रॉपर्टी शो कर रहा है, तो रेशनल नंबर्स आर क्लोज्ड. देखिए एक प्रॉपर्टी आप याद रखिए रेशनल नंबर की, जो रेशनल नंबर होता है वो क्लोज्ड होता है, उसकी जो क्लोजर प्रॉपर्टी है रेशनल नंबर की, हम्म जो रेशनल नंबर है वो are closed under addition, under addition. Rational number are closed under addition, यानी कि परिमेय संख्याएं योग के अंतर्गत संवृत्त होती हैं। ये आप इसकी प्रॉपर्टी याद रख लीजिए क्योंकि ये डायरेक्ट प्रॉपर्टी वाला क्वेश्चन है। देखिए योग के अंदर संवृत्त होती है, इसका मतलब क्या है? सिंपल सा मतलब ये है कि थ्री अपॉन सेवन और माइनस सेवन अपॉन एट को जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो ये twenty five upon fifty six, यानी कि रेशनल नंबर इधर भी जो आएगा rational number three upon seven minus seven upon eight, answer भी उसका रेशनल नंबर ही होगा। यानी कि जब हम दो रेशनल नंबर को ऐड करते हैं तो उसके बाद जो हमें जो आंसर प्राप्त होता है वो भी एक रेशनल नंबर ही होता है। यही होती है क्लोजर प्रॉपर्टी। तो इस हिसाब से अगर हम ऑप्शन चेक करें तो कौन सा ऑप्शन सही है? Rational number are closed under addition, यानी कि ऑप्शन नंबर वन, परिमेय संख्याएं योग के अंतर्गत संवृत्त होती हैं। तो ये आपको याद हो, रखना होगा क्वेश्चन, ये प्रॉपर्टी। देखिए अगला क्वेश्चन है, थर्टी सिक्स क्वेश्चन है, which one of the following three D shapes does not have a vertex. निम्नलिखित थ्री डी आकृतियों में से किसमें शीर्ष नहीं होता है? तो देखिए शीर्ष का मतलब क्या होता है, वर्टेक्स का मतलब क्या होता है, बहुत सिंपल सा मतलब होता है कि जैसे कोई आकृति है, चाहे ट्रायंगल हो चाहे क्वाड्रिलेटरल हो। अब देखिए जैसे जो इसके पॉइंट होते हैं, मतलब जो जहाँ पर दो साइड आपस में जाके मिलते हैं उसको क्या बोलते हैं, वर्टिसेस, उसको क्या बोलते हैं, शीर्ष बिंदु। तो यही कह रहा है। अब देखिए इसमें जैसे मान लीजिए क्वाड्रिलेटरल की बात करें तो इसमें चार शीर्ष हैं, ट्रायंगल की बात करें तो इसमें तीन शीर्ष हैं। देखिए क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, क्वेश्चन भी आपसे यही पूछ रहा है कि निम्नलिखित थ्री डी आकृतियों में से किसमें शीर्ष नहीं होता है। तो हम देखिए अगर पिरामिड की बात करें तो पिरामिड में भी शीर्ष होता ही होता है, क्योंकि पिरामिड की जो आकृति होती है लगभग ऐसी होती है, तो पिरामिड में भी शीर्ष होता है, प्रिज्म में भी शीर्ष होता है, कोन में भी शीर्ष होता है। शीर्ष होता किसमें नहीं है, स्फीयर में। देखिए स्फीयर का जो शेप है कैसा है, एक कर्व्ड फॉर्म में है, इसलिए स्फीयर में कोई भी शीर्ष नहीं होता है। तो इसका ऑप्शन कौन सा सही होगा, गोला, ऑप्शन नंबर फोर। अब देखिए थर्टी सेवन क्वेश्चन क्या है, यदि five by seven to the whole power of four into five by seven to the whole power of minus three that is equal to five by seven to the whole power of five x minus two हो तो एक्स की वैल्यू क्या होगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, ध्यान से देखिए। देखिए अगर बात करें five by seven upon five by seven to the whole power four, Five by seven to the whole power four, उसके अलावा है आपका into five by seven to the whole power three equal to five by seven to the power five x minus two. अब देखिए इसको ध्यान से देखिए तो सारा हर ये जो पूरी इक्वेशन है सबका बेस समान है। देखिए इसको बोलते हैं बेस, जो ब्रैकेट में है इसको बोलते हैं बेस। जैसे मान लीजिए मैंने x to the power y लिखा तो x क्या है, बेस है, y क्या है, पावर है। तो हम्म तो अगर हम क्वेश्चन ध्यान से देखें तो इसमें क्या है, जो बेस है वो क्या है, फाइव बाई सेवन है और बेस सारा सेम है। तो देखिए जब बेस सेम होती है तो क्या है, जो पावर्स होती हैं, जब बेस सेम होता है तो जो पावर्स होती हैं आपस में ऐड और सब्ट्रैक्ट की जा सकती हैं। तो इस प्रॉपर्टी के थ्रू हम अब इस क्वेश्चन को जब सॉल्व करेंगे तो इसको क्या लिखेंगे, हम ऐसे लिखेंगे। देखिए बेस सेम है तो क्या है कि जो फाइव बाई सेवन है, देखिए जो फाइव बाई सेवन है यहाँ पर है five by seven to the power four और यहाँ पर है माइनस थ्री, यानी कि four five by seven to the power four, four में से थ्री जाएगा कितना बचेगा, फोर में से थ्री जाएगा आपका बचेगा five by seven to the power one, क्योंकि फोर माइनस थ्री कितना हो गया, यहाँ पे हो गया five by seven to the power one. और इधर क्या बचा था, इधर आपका बचा है five by seven to the power five x minus two. अब देखिए जब बेस सेम होता है दोनों तरफ, left hand side L H S और right hand side R H S, जब दोनों तरफ बेसेस सेम होते हैं तो हम इसको इनकी पावर्स को आपस में कंपेयर कर लेते हैं। तो अब जब पावर्स को आपस में कंपेयर करेंगे तो क्या बचेगा, देखिए इधर क्या बचा था फाइव एक्स माइनस टू और इधर केवल एक फाइव बाई सेवन यानी वन। अब देखिए ये जो माइनस का है इधर आएगा क्या हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा, यानी five x equal to one plus two. अब five x equal to one plus two यानी थ्री। अब x वाला इधर मल्टीप्लाई में है, इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, डिवाइड में आ जाएगा, यानी x equal to three upon five. तो देखिए x equal to three upon five value आ रही है, क्या ये ऑप्शन में है? अगर ऑप्शन की बात करें तो जी हाँ, x equal to three upon five यानी कि ऑप्शन नंबर थ्री आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। तो अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन की बात करें तो देखिए लिख रखा है कि मानिए कि ए बी सी तीन परिमेय संख्याएं हैं, जहां where a equal to three upon five, b equal to two upon three and c equal to minus five upon six, which one of the following is true. अब देखिए ये इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का तरीका दोस्तों यही है, जब भी इस टाइप के क्वेश्चन आप लोग देखिए तो हिट एंड ट्रायल मेथड इसको कहते हैं, हिट एंड ट्रायल।
या फिर कह लीजिए पिक एंड चूज़, यानी कि क्वेश्चन पिक ऑप्शन उठाइए, तुरंत उस पर इम्प्लीमेंट करिए, उसको सॉल्व करने की कोशिश करिए, वैल्यू पुट करिए। तो अगर हम इस इसको इसकी बात करें कि कौन सा इसमें सत्य है ऑप्शन, तो टाइम बिना टाइम लॉस किए मैं आपको डायरेक्ट इसका आंसर बता दे रहा हूँ कि इसका जो ऑप्शन सही होगा, ऑप्शन नंबर फोर सही होगा, सॉरी ऑप्शन नंबर आपका थ्री सही होगा, जो कि है A plus B plus C equal to C plus A plus B. यानी कि अगर आप वैल्यू पुट करके देखेंगे तो यहाँ पर वैल्यू क्या है, देखिए जैसे A plus B plus C वाले में पुट करेंगे तो ए की वैल्यू है थ्री अपॉन फाइव, बी की वैल्यू है टू अपॉन थ्री और सी की वैल्यू है minus five upon six, minus five upon six. तो माइनस फाइव अपॉन सिक्स, अब इसको सॉल्व करिए, थ्री अपॉन फाइव प्लस, अब थ्री और यहाँ एलसीएम, थ्री और सिक्स का एलसीएम क्या हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, थ्री टू जा सिक्स और ये टू टू जा फोर, ये प्लस माइनस माइनस हो गया, सिक्स वन जा सिक्स और ये अब इसको सॉल्व करेंगे तो three upon five, four minus five one upon ये सिक्स हो जाएगा। यानी फिर से इसको अगर हम जब सॉल्व करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, थर्टी अपॉन सिक्स थ्री जा एटीन और सिक्स फाइव जा थर्टी। तो इस तरीके से क्या है, जब हम इधर वाली वैल्यू सॉल्व करेंगे आर एच एस और जब हम सॉल्व करेंगे एल एच एस तो दोनों की वैल्यू आएगी सेम। इससे ये प्रूव हो जाएगा कि ऑप्शन नंबर जो आपका थ्री है वो ऑप्शन नंबर थ्री जो है आपका वो सही है। तो इस तरीके से अगला क्वेश्चन देखिए क्या है। अगर अगले क्वेश्चन की बात करें तो लिखा है a geometric representation showing the relationship between a whole and its part is, यानी कि वह ज्यामितीय निरूपण जो पूरे और उसके अंश के बीच में संबंध दिखाता है। तो हिस्टोग्राम है, पाई चार्ट है, बार ग्राफ है या पिक्टोग्राफ है। तो देखिए इस जो पूरे और अंश के बीच में जो हमको दिखाता है, देखिए अगर हिस्टोग्राफ, पाई ग्राफ, पिक्टोग्राफ की बात करें तो वो आपके इस टाइप के होते हैं। लेकिन अगर हम ये पूर्ण से अंश को नहीं शो करते हैं, लेकिन अगर हम बात करें कि ऐसा कौन सा ग्राफ है जो पूर्ण से अंश को शो करता है तो उसको बोलते हैं हम लोग पाई चार्ट। ये पाई चार्ट में क्या होता है, हम पूरा जो टोटल पाई चार्ट होता है वो 360 डिग्री का होता है। और मान लीजिए जैसे कोई तीन लोग हैं, एक साइंस साइड का है, एक साइंस साइड का है, एक आर्ट साइड का है, एक इंजीनियरिंग का है। तो इसको हम आसानी से दिखा सकते हैं कि मान लीजिए जो साइंस साइड वाला है उसमें 50% लोग साइंस साइड के हैं, 25% लोग आर्ट के हैं और 25% लोग इंजीनियरिंग के हैं। इस तरीके से हम आसानी से इसको होल से पार्ट में, पूर्ण से अंश में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो देखिए ऑप्शन में है क्या कोई ऑप्शन? जी हाँ, पाई चार्ट है, यानी कि ऑप्शन नंबर टू जो है आपका सही आंसर है। अब अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, फोर्टी क्वेश्चन नंबर, यदि क्यू एक प्राकृतिक संख्या है संख्या p का वर्ग है, यानी कि यदि q एक प्राकृतिक संख्या p का वर्ग है तो p है। देखिए सिंपल सी सिंपल सा सेंटेंस है, इसको बस समझने की कोशिश करिए, क्वेश्चन समझ में आ जाएगा। कह रहा है कि यदि q एक प्राकृतिक संख्या p का वर्ग है, यानी कि q इक्वल टू क्या कह रहा है, p स्क्वायर। तो सिंपल सा बस ये पूछ रहा है कि p इक्वल टू क्या होगा। तो देखिए जब q equal to p square है तो आप लोगों को पता होगा कि जब यहाँ से p पर से स्क्वायर हटता है तो दूसरे साइड q की तरफ स्क्वायर रूट लग जाता है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्क्वायर रूट, वर्गमूल। तो अब क्या है, इससे पता चल रहा है कि q क्या है, p का वर्ग है, वर्गमूल है, यानी कि p क्या है, q का वर्ग, सॉरी p क्या है, q का वर्गमूल है। तो p क्या है, q का वर्गमूल है। तो ऑप्शन में देखिए है क्या, जी हाँ, ऑप्शन नंबर टू, यानी कि यहाँ पर आंसर क्या सही होगा, the square root of q, यानी कि p क्या है, the square root of q, जो कि ऑप्शन नंबर टू सही होगा। अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, आपके सामने दे रखा है under root of ninety one plus under root of seventy within under root of one twenty one. बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है ये भी, इसको ध्यान से समझने की कोशिश करिए तो आसानी से समझ में आ जाएगा। देखिए क्या लिखा है, under root of ninety one plus under root of seventy plus under root of one twenty one. तो इसके लिए देखिए आपको सबसे पहले स्क्वायर्स याद होना बहुत ज़रूरी है। तो स्क्वायर्स अगर आपको याद होंगे तो ये क्वेश्चन आसानी से सॉल्व हो जाएगा। देखिए जो वन ट्वेंटी वन है वो किसका स्क्वायर होता है, वो होता है इलेवन का स्क्वायर। उसके बाद जब सेवेंटी प्लस इलेवन को ऐड करेंगे तो यहाँ एट्टी वन हो जाएगा। अब ये एट्टी वन जो हो जाएगा तो एट्टी वन अब किसका स्क्वायर है, अगर एट्टी वन की बात करें तो एट्टी वन आपका स्क्वायर है, आप लोगों को भी पता होगा एट्टी वन स्क्वायर है आपका नाइन का। अब लास्ट स्टेप क्या बचा, नाइन्टी वन प्लस नाइन यानी कि हंड्रेड, यानी हंड्रेड किसका स्क्वायर है, हंड्रेड स्क्वायर है टेन का। तो देखिए ऑप्शन में टेन है क्या, अगर ऑप्शन में टेन होगा तो बिल्कुल सही आंसर क्या है आपका, टेन है। हाँ ऑप्शन नंबर टू ये क्या है, इसका आंसर क्या होगा, टेन। अब अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, एक पार्क में सात सौ चौरासी पौधे व्यवस्थित किए जाते हैं ताकि पंक्ति में पौधों की संख्या पंक्तियों के संख्या के समान ही हो। प्रत्येक पंक्ति में पौधों की संख्या है। In a park 784 plants are arranged so that number of plants in a row is same as the number of rows. The number of plants in each row is. इसको बस आप क्वेश्चन समझने की कोशिश करिए, आसानी से हो जाएगा। ये कह रहा है कि एक मान लीजिए पार्क है, उसमें सात सौ चौरासी पौधे इस तरीके से व्यवस्थित किए जाते हैं ताकि पंक्ति में पौधों की संख्या, यानी कि जो पंक्ति है, जो पंक्ति है उसमें जो पौधों की संख्या है वो पंक्तियों की संख्या के समान ही हो। यानी कि मान लीजिए जैसे एक पंक्ति में पांच पौधे हैं, one two three four five, पांच पौधे हैं, तो पंक्तियों की संख्या भी देखिए कितनी है, वन टू थ्री फोर फाइव। तो इसी तरीके से आपको सोच कर बताना है कि प्रत्येक पंक्ति में पौधों की संख्या क्या होगी। तो देखिए इस टाइप के क्वेश्चन के लिए सबसे पहले हमको क्या पता करना होगा, इसको हम लोग फैक्टर से सॉल्व करेंगे। फैक्टर से सॉल्व करने का मतलब सेवन एट्टी फोर का फैक्टर आपको आना आ, पता होना चाहिए। तो सेवन एट्टी फोर का फैक्टर कैसे निकालेंगे, एक तरीके से समझ लीजिए वर्ग हमें फाइंड करना है। तो अगर फैक्टर की बात करें तो क्या हो जाएगा, टू थ्री जा सिक्स, टू नाइन जा एटीन, टू टू जा फोर, उसके बाद टू वन जा टू, टू नाइन जा एटीन, टू सिक्स जा ट्वेल्व, फिर टू नाइन जा एटीन और टू एट जा सिक्सटीन, टू फोर जा एट, टू नाइन जा एटीन। अब देखिए जो फोर्टी नाइन है वो सेवन के टेबल से जाएगा, यहाँ मैं लिख दे रहा हूँ फोर्टी नाइन के आगे का पार्ट, सेवन सेवन जा फोर्टीन और फिर ये सेवन वन जा सेवन। तो यानी देखिए इसकी जो पेयरिंग हुई, कैसे पेयरिंग हुई, फोर टाइम्स टू है और वन टाइम जो है आपका सेवन है। इसको मैं नेग्लेक्ट कर रहा हूँ, ये सही है, ठीक है। तो two into two into two into two into seven into seven, यानी कि कितने पेयर हैं, वन टू और थ्री पेयर बन गए। अब हर पेयर का एक एक टू और एक सेवन ले लिया तो ये कितना हो गया, टू टू जा फोर, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट। यानी कि प्रत्येक पंक्ति में पौधों की संख्या कितनी है, अगर प्रत्येक पंक्ति में पौधों की संख्या की बात करें तो वो है ट्वेंटी एट, यानी कि ट्वेंटी एट रोज़ हैं और उतने ही पौधे उतने ही पौधे उन रोज़ में लगे हुए हैं। तो इस हिसाब से अगर ऑप्शन में देखें तो ऑप्शन में क्या देखिए ट्वेंटी एट है, हाँ जी बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन नंबर टू ट्वेंटी एट, यही आंसर सही होगा। अब अगले क्वेश्चन की बात करें तो देखिए क्या है, if two quantities x and y vary inversely with each other then which one of the following is true. यदि दो राशियां x और y एक दूसरे के व्युत्क्रम रूप में घटती बढ़ती हैं तो निम्नलिखित में से कौन सा सत्य होगा। तो सबसे पहले तो क्वेश्चन समझने की कोशिश करिए क्या कह रहा है कि यदि दो राशियां x और y एक दूसरे के व्युत्क्रम व्युत्क्रम क्रम में बढ़ती हैं। व्युत्क्रम क्रम का मतलब क्या है कि अगर x इंक्रीज हो रहा है तो y डिक्रीज हो रहा है, यानी यही कह रहा है कि अगर x इंक्रीज हो रहा है तो y डिक्रीज हो रहा है, यानी कि x is proportional one upon y, या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि अगर y बढ़ रहा है तो x घट रहा है, y is proportional one upon x। तो अब इस कंडीशन में क्या है, कौन सा कथन सत्य होगा? तो पहला ऑप्शन है उनके संबंधित मानों का अनुपात एक समान बना रहता है, उनके संबंधित मानों का गुणन एक समान बना रहता है, उनके संबंधित मानों का योग एक समान बना रहता है, या उनके संबंधित मानों का अंतर एक समान बना रहता है। तो अगर हम ऑप्शन को ध्यान से देखें तो यहाँ पर क्या है कि संबंधित मानों का अंतर एक समान बना होता है, ये तो इम्पॉसिबल है कि क्योंकि जब दो राशियाँ एक घट रही है बढ़ रही है तो डिफरेंस कहाँ से समान होगा। अब अगर हम अनुपात की बात करें, अनुपात समान होता है तो ये भी गड़बड़ है, अनुपात भी समान नहीं हो सकता है। अब अगर हम योग की बात करें तो देखिए योग भी समान नहीं होगा, लेकिन अगर हम उनके उन, उनके संबंधित मानों का गुणन की बात करें तो वो समान रहता है। तो इस क्वेश्चन के लिए नंबर ऑप्शन कौन सा सही होगा, उनके संबंधित मानों के अनुपात का गुणन जो है, मानों का गुणन एक समान बना रहता है, यानी कि ऑप्शन नंबर टू क्या है, सही आंसर है। अब अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, दिया है seven y into six upon equal to y y y. अब इसमें बताना है आपको कि y की जगह कौन सी वैल्यू रखी जाएगी। तो अगर क्वेश्चन बहुत सिंपल सा है, बस वही हिट एंड ट्रायल मेथड है, आप ऑप्शन चूज ऑप्शन से जो है क्वेश्चन के आंसर को लाइए। तो यहाँ पर आपको देखिए सोचना होगा कि यहाँ पर कौन सा ऑप्शन पुट करें कि ये जो है क्वेश्चन में भी वही अंक रखना पड़े और आंसर जो आए वो भी सेम वही अंक आए। तो मैं मान के चल रहा हूँ कि फोर रखता हूँ। तो जब मैंने फोर रखा तो सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, टू कैरी, सिक्स सेवन जा forty two plus two forty four. तो देखिए यहाँ पर y पर भी फोर और आंसर में y y y पर भी फोर, तो इस हिसाब से आंसर क्या है, फोर आना चाहिए। तो देखिए ऑप्शन में फोर ऑप्शन है, जी हाँ फोर्टी फोर का ऑप्शन नंबर थ्री आंसर क्या आ रहा है, आंसर आ रहा है फोर। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है 700 मीटर स्क्वायर क्षेत्रफल के एक आयताकार टैंक को भरने के लिए 140 मीटर क्यूब पानी की आवश्यकता है। टैंक में पानी के स्तर की ऊंचाई क्या होगी? To fill a rectangular tank of area 700 metre square 140 metre cube of water is required, what will be the height of the water level in the tank? तो क्वेश्चन बस ध्यान से समझने की कोशिश करिए, आंसर अपने आप निकल आएगा क्योंकि सिंपल सा इसमें फार्मूला लगेगा। देखिए टैंक क्या है, टैंक जो है आपका आयताकार है। अब अगर आयताकार टैंक की बात करें तो ये एक तरीके का क्या है, ये आपका एक तरीके का है घनाभ, ये क्या है आपका एक तरीके का घनाभ है। अब इसमें क्या है, घनाभ का आयतन आपको वॉल्यूम पता होना चाहिए, वो क्या है, L into B into H होता है। अब घना आयताकार टैंक का मतलब ये हो गया घनाभ का आयतन। अब देखिए उसमें आगे क्या है, 700 मीटर स्क्वायर क्षेत्रफल। अब अगर आयत की बात करें तो आयत का क्षेत्रफल जो होता है वो होता है एल इंटू बी, यानी कि लंबाई गुणे चौड़ाई। तो टैंक में क्या कह रहा है, पानी के स्तर की ऊंचाई क्या होगी। तो देखिए सिंपल सा क्या है, जो आयतन दे रखा है L into B into H, वो कितना है 140 मीटर क्यूब। क्षेत्रफल कितना दे रखा है L into B 700 metre square. बस इस इक्वेशन में रख दीजिए, इक्वेशन नंबर वन इसको मान लीजिए, इसमें रख दीजिए। Putting the value of equation two into the equation one, तो क्या हो जाएगा, एल इंटू बी की वैल्यू क्या है यहाँ पर 700 है, into H equal to one forty. अब अगर आगे बात करें तो ये क्या हो जाएगा, एच इक्वल टू क्या हो जाएगा one forty divide by seven hundred, one zero one zero cancel out हो गया, ठीक है। अब उसके बाद फोर्टीन वन जा फोर्टीन, फोर्टीन फाइव जा सेवेंटी, यानी कि one upon five, one upon five जो आ गया, ये देखिए ये मीटर आया है, यानी हाइट कितनी है, स्तर की ऊंचाई क्या है, टैंक में पानी की ऊंचाई है वन बाई फाइव मीटर। लेकिन अब ऑप्शन पे आइए, ऑप्शन में देखिए आंसर सेंटीमीटर में दे रखा है। अब इस तरीके से वन बाई फाइव तो कहीं दिया ही नहीं है, तो आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे। आप क्या करेंगे, सबसे बड़ा मेन काम करना बचा रह गया, वो क्या है कि वन बाई फाइव को हमें कन्वर्ट करना है सेंटीमीटर में। तो आपको पता है वन मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, वन मीटर में होते हैं हंड्रेड सेंटीमीटर। तो वन बाई फाइव मीटर में कितने हो जाएंगे, इसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड से। तो हंड्रेड से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव टू जा टेन, यानी कि one by five metre equal to twenty centimetre. तो देखिए ट्वेंटी सेंटीमीटर ऑप्शन में है क्या, तो अगर हम बात करें तो फोर्टी फाइव का ऑप्शन नंबर टू जो है वो है ट्वेंटी सेंटीमीटर, यानी कि टैंक में पानी के स्तर की ऊंचाई कितनी है, ट्वेंटी सेंटीमीटर पानी की स्तर की ऊंचाई है। तो दोस्तों आज हम लोगों ने इस, इसके मैथमेटिक्स पार्ट के आधे क्वेश्चन सॉल्व किए हैं। नेक्स्ट पार्ट में आधे क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे। आशा करता हूँ आप लोगों को ये क्लास समझ में आई होगी। अगर आपको वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो इन्हें सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर करिए। Thank you so much. और अगर आपको कोई कन्फ्यूज़न है तो कमेंट के द्वारा पूछ सकते हैं। नमस्कार, आपका दिन शुभ हो।